हेलो दोस्तों, मैं मनोवर खान और आप देख रहे हो MK TECHNICAL. दोस्तों ये हमारी ये शॉप है हमारी, एक और हमने शॉप ओपन करी है दूसरे एरिया में। ये दूसरे एरिया में हमने शॉप शॉप ओपन करी है। ये हमारा डब्ल्यू एल एस का सारा डब्ल्यू एल एस का स्टॉक है और अभी थोड़ा माल एडजस्ट कर रहे हैं, अभी थोड़ा वक्त लग जाएगा। और ये कोरियर है दिलीप, दिलीप के नाम से है, दिलीप कुर्मी, और वेस्ट बंगाल का है ये कोरियर। ये हाउसिंग है, ये हंड्रेड एम एम की और ये एक सौ बीस एम एम में हाउसिंग है और ये है अस्सी एम एम में हाउसिंग। अच्छा, फिर हमारे इधर <clears throat> ये माल जा रहा है, ये ये जा रहा मध्य प्रदेश। ये आइटम रखो, ये सौ पीस इसमें डालना है, ये पैक करो। ये हमारा ऑर्डर मध्य प्रदेश जा रहा है और अभी पक्का एड्रेस मुझे पता नहीं, वो देखने से पता लगेगी। ये मैं एक आ, शायद अंदाजे से ही बता रहा हूँ कि मध्य प्रदेश का कोरियर है, एमपी का। इसमें दो सौ बल्ब और कुछ रॉ मटेरियल जाएगा। काफ़ी बड़ा कार्टून है, इसे साइड लगाओ। इधर ये <clears throat> यहाँ रिपेयरिंग भी होती रहती है, लड़का रिपेयरिंग करता रहता है। ये हमारे सैंपल के पीस भी रखे हुए हैं। फिर इधर आ जाते हैं, ये हटाइए यहाँ से। ये सिस्का में डिफ्यूजर है, ये एम सी पी सी बी वगैरह है। फिर इधर आ जाएं तो ये सिस्का में हाउसिंग है, इधर बी ट्वेंटी टू है। और फिर इधर की बात करें, इधर ये डिफ्यूजर रखे हुए हैं अस्सी एम एम प्लस सौ एम एम और वन ट्वेंटी एम एम। इसमें ये एल ई डी बल्ब लगे हुए हैं ए सी डी सी। ये उठाइए, फट जाएगा ऐसे, उठाओ सही से। फिर इधर हमारा ये इसमें सिस्का हाउसिंग का स्टॉक है, ये बहुत ही बेस्ट क्वालिटी में ये सिस्का हाउसिंग है, प्योर एल्युमिनियम। ये देखिए प्योर एल्युमिनियम में ऐसी हाउसिंग इतनी ज़बरदस्त और हैवी और फिनिशिंग की हाउसिंग जल्दी से नहीं मिल सकती। और इसका डिफ्यूज़र, इसका डिफ्यूज़र की बात करें, डिफ्यूज़र ये रहा इसका, और पूरी हाउसिंग ये हो गई। बहुत ही खूबसूरत इसकी हाउसिंग है, पचानवे एम एम में। ये पिन्नी के अंदर रखना है, पिन्नी के अंदर रखो इसे। और फिर इधर भी सिस्का के, इधर तो सिस्का के आपको डिफ्यूज़र देखने को मिले, इधर सत्तावन एम एम के हैं। फिर इधर और भी छोटी हाउसिंग का है, मैं वो हाउसिंग भी दिखाना चाहूँगा आपको। ये देखिए, ये छोटी सी हाउसिंग है पचास एम एम में, काफ़ी खूबसूरत हाउसिंग है। फिर इधर ये आ जाती है हाउसिंग, कलर वाली हाउसिंग भी आ जाती है, बहुत खूबसूरत हाउसिंग है ये भी। बाकी सिस्का में काफ़ी मॉडल है हमारे पास। फिर इधर हमारे पास, ये खोलो ज़रा, ये हमारे पास पीपी हाउसिंग का बोरा है ये पूरा, और बड़ी फिनिशिंग वाली क्वालिटी है पीपी हाउसिंग। ये देखो आप, देखने से ही पता लग जाती है। उठाओ ये। फिर इधर भी काफ़ी एल्युमिनियम हाउसिंग है, एसी डीसी हाउसिंग है, डिफ्यूज़र वगैरह हैं। ये हटाइए, इधर एसी डीसी का बोरा और दिखाइए। ये देखिए, ये इधर एसी डीसी में पड़ा हुआ है पूरा स्टॉक, बड़ी खूबसूरत इसकी बॉडी है, डिफ्यूज़र बहुत क्लीन है। और इधर ये हमारे ये हमारे पीपी हाउसिंग में एक हज़ार बल्ब तैयार हो रहे हैं, और ये तेलंगाना हैदराबाद जाएंगे बल्ब, हैदराबाद तेलंगाना जाएंगे बल्ब। तो दोस्तों, जिस किसी को भी L E D raw material की रिक्वायरमेंट हो कॉल कर सकते हैं, कॉल कर सकते हो। नंबर हमारा nine eight double nine eight nine double one six five. और दोस्तों मैसेज करने से बेहतर है कॉल करा करो यार। मैसेज कर दो, अगर मैं रिप्लाई दे देता हूँ ठीक है, रिप्लाई नहीं दे रहा हूँ तो डायरेक्ट कॉल कर लिया करो। आ, ये काफ़ी मैं बोलता हूँ। और ग्यारह बजे से पहले कॉल मत करा करो, क्योंकि ग्यारह बजे मैं सो के ही उठता हूँ दोस्तों। तो मिलते हैं फिर किसी अगली वीडियो में और किसी नई जानकारी के साथ, नए सॉल्यूशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।